हेलो दोस्तों मेरा । एट्वी चेनल 8 अलसनी ब्लोग में आप लोग का फिर से स्वागत है तो आसा करती है। आप लोग सभी अऐसे से होगे। किश्टों नाश्था कर लिए हैं तो आभी आंद और बना रहे हैं तो दोस्तों यहां पर मैंने चावल चड़ाया है और चावल बन रहा है और यहां पर आलू पत्ता गोवी का सब्जी बनाया है तो यह भी बन गया है तो अभी साग बनाएंगे और दाल तो देखिए दोस्तों यहां पर मैंने साग को अच्छी से दोलिया है तो इसे ले चलते हैं दोस्तों साब्जी के निकाल लेते हैं दूस्ते बढ़ते हैं तो इसे में साग को बनाएंगे तो दूस्तों साग को डाल दिये हैं इसमें थोड़ा सब नमक डाल देते हैं और इसे सिजने के छोड़ देते हैं तो तो साग सीज गया है इसे निकाल लिये हैं और कड़ाई ने तेल डाल दिया गरम हो गया और इसमें रच्पी निकाल दाल देते हैं तो देखिए दूस्तों इना पर साग बन गया है और चावल भी बन गया है इसे भी पसादी हैं तो बन गया है दूस्तों तो दूस्तों नास्ता का थोड़ा चा बरतन है इसे साफ कर लेते हैं कर दो पसादी है कर दो वाय बन गया है दूस्तों जकलाल दूस्तोंस में माता कर दूस्तों वाक ठूस्तों oxidation तो दोस्तों बर्थन को साफ कर लेते हैं तो दोस्तों सारे बर्थन को साफ कर लेते हैं तो दोस्तों बच्चों को भूख लग रहा है तो उनके लिए थोड़ा सा प्याज का पत्ते का पकोड़ा बना देंगे क flavored का की इस तरह से बनाऊंगी दूस्तों आपलक साथ सेर कर 240 मीग दोस्तों यहीं प्याज की पत्तों सब्टों का चालए बोला कर दोस्तों इसला फ्याज की पत्ते को का absolute याएँ अब शिया बेषाण आट्स नम अनमा करा हैं आटे को बच्टा विच्रों इसम्डादे हैं आप मैंने स्वात्गम सा नाव देढ़ा है तो दोस्ता अब इसे मीक्स करना है तो दिखे दोस्ता अच्छे से मीक्स कर दिये हैं और यहां पे तेरी गरम होने के लिए चाहिए और तेरी गरम हो गया है अब इसमें पुखवराव लाएंगे तो देखिए दोस्ते याच्छे से पागे याच्छे निकाल बेकें अंपॉब याच्छे कर दो इसे दो भारे दो घाले मी घालो तो दो सारा क्तम हो गया है इतना सारा बना के रखें तो यह खाने में बहुत ही अच्छा रहते हैं तो दोस्तो आप इसे घर में एक बार जरूर बनाई है तो दोस्तो वीडियो को यहीं पर रखते हैं और वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को लाइक, सस्क्राइब, सेर चरूर कर दिना तो दस्तो आगले वीडियो हम फिर से मिलते हैं और तक तक के लिए बाए